Hello everyone, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे Bragg's law using monochromatic X-ray. ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ्रॉम मटेरियल साइंस और ये बेसिकली यूपीएससी इंजीनियरिंग सर्विसेज के लिए GS पार्ट में एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। Bragg's law को समझने के लिए हमें एक चीज, बेसिक चीज समझना पड़ेगा। ये चीज बेसिकली हम लोग पहले पढ़े होते हैं 11th 12th के फिजिक्स में, ठीक है। तो इस चीज में क्या होता है, स्टूडेंट्स को डाउट रहता है कि ये चीज हम लोग Bragg's law में कैसे हम लोग डायरेक्ट यूज कर लेते हैं। तो इसके बैकग्राउंड को हम लोग समझ रहे हैं, Bragg's law के बैकग्राउंड को, that is the concept of constructive and destructive interference, right. तो इस चीज को हम पहले देख लेते हैं। तो यहां देखिए, इसको समझने के लिए सपोज हम एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं कि एक कोई आपका एक सोर्स है, ठीक है, फाइन। यहां पे कोई source S1, let us say this is the source S1, fine. यहां से एक वेव ट्रेवल करेगा, let us say this is the destination which is at a distance d, ठीक है। यहां से एक सोर्स जो है it is going to radiate some wave and this wave will travel, let us say somewhere here, and let us say ये P point पे यहां पे जाकर के ये D distance पे आके यहां पे आ गया, ठीक है। अच्छा, दूसरा सोर्स हम यहां पे लेके चल रहे हैं, suppose this is the source S2, fine, say this is source S2, यहां से भी एक वेव निकल रहा है। So wave means let us say this is the wave which is going to move, और इसका एक मैथमेटिकल इक्वेशन होगा, let us say it is y1। इसी तरीके से सोर्स S2, यहां से भी एक वेव जनरेट होगा, let us say this is the wave and let us say the equation of this wave is say y2, ठीक है। अब कुछ टाइम के बाद ये P point पे क्या होगा, दोनों वेव y1 और y2 दोनों यहां पे पहुंच जाएंगे। तो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे जो हम y की वैल्यू बोलेंगे वो क्या होगा, it will be nothing but y1 plus y2, right. तो एक इसको थोड़ा मैथमेटिकली एनालाइज कर लेते हैं। कैसे, हम अज्यूम कर लेते हैं y एक साइनोसॉइडल फंक्शन है और y2 भी एक साइनोसॉइडल फंक्शन है। तो एक सिंपल साइनोसॉइडल फंक्शन को हम इस तरीके से लिख सकते हैं, suppose y1 is equal to a1 sine of say omega t, और y2 को हम मान के चलते हैं सपोज a2 sine of say omega 2 minus certain phase, omega t minus phi। ये जो फाई है, ठीक है, वेयर इस फाई को हम कैसे दिखा सकते हैं, ये जो फाई है इसको लिख सकते हैं बीटा इंटू डेल्टा एक्स। अब ये क्या चीज है, beta into delta x, beta मतलब क्या हुआ, it is 2 pi upon lambda, जो हमें पता है। डेल्टा एक्स क्या है, देखिए सपोज S1 से इस पॉइंट तक जाने के लिए suppose this is x distance और this is x, यहां से यहां तक let us say it is your x plus delta x, right. तो फेज कैसे है, phase is decided according to beta times delta x. तो delta x is the basically we can say that it is nothing but your path difference. तो डेल्टा x को हम क्या बोल सकते हैं, it is nothing but your path difference, है ना, ये हो गया आपका पाथ डिफरेंस। और बीटा क्या हो जाएगा, बीटा जो हो जाएगा it will be your 2 pi upon lambda, ठीक है। सो that phi क्या हो जाएगा, 2 pi lambda into delta x। I hope यहां तक चीजें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। अच्छा, अब हम क्या कर सकते हैं इसके आगे, एट पॉइंट P दोनों का क्या हो जाएगा, superposition y1 plus y2। y1 हमने मैथमेटिकली साइनसॉइडल वेव ले रखा है, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि एट पॉइंट P y जो है ये किसके बराबर है, y1 plus y2। इसको कैसे लिख सकते हैं, it can be written as a1 sine of omega t plus a2 of sine of omega t minus of phi, correct, fine, यहां तक लिख सकते हैं। अब हमें पता है sine A minus B, sine A cos B minus cos A sine B, right. तो इस चीज को हम यहां पे लिख लेते हैं। So it is equal to a1 into sine of omega t plus a2 times sine of omega t into cos phi minus a2 times sine of phi into cos of omega t, ठीक। अब यहां पे देखिए ये साइन ओमेगा टी यहां पे है, दूसरा साइन ओमेगा टी कहां पे ये है, दोनों को कॉमन ले सकते हैं। तो अगर हम कॉमन लेकर लिखेंगे तो ये कैसा हो जाएगा, it will be your a1 plus a2 of cos phi, correct, into sine of omega t, correct, minus, minus कैसे लिख सकते हैं, minus it will be a2 sine phi into cos of omega t, है ना। इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। अब यहां पे देखिए इसको हम स्टैंडर्ड इक्वेशन में चेंज करना चाहते हैं, ठीक है। तो स्टैंडर्ड इक्वेशन मतलब क्या हो गया, कैसे चेंज करेंगे इसको, सो इसको हम फर्दर लिख सकते हैं this is equal to, हम थोड़ी देर के लिए ये मान के चलते हैं कि ये जो है a1 plus a2 into cos phi, है ना, ये जो इक्वेशन है इसको हम एक अलग वैल्यू मान लेते हैं और इसको अलग वैल्यू मान लेते हैं, ठीक है। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, it is equal to, हम थोड़ी देर के लिए मान के चलते हैं कि let a1 plus a2 into cos phi it is equal to say a times cos theta, मान सकते हैं, ठीक है। हम इसको स्टैंडर्ड इक्वेशन में चेंज करना चाह रहे हैं। इसी तरीके से ये आ जाएगा a2 into sine phi, हम इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको लिखा जा सकता है a times sine of theta, है ना। इस दोनों इक्वेशन को ऐसे लिख लेते हैं। हम क्या करेंगे, इसको एक वेरिएबल जो था इसको हमने एक दूसरे पैरामीटर के टर्म्स में इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, so that it converts into standard equation, ठीक है। तो अब हम इसको बैक सब्स्टिट्यूट करेंगे, तो बैक सब्स्टिट्यूट करने से क्या आ जाएगा, उसके यहां देख लेते हैं। तो बैक सब्स्टिट्यूट करने से हमारे पास क्या आ जाएगा, फाइन, Back substitute करने के बाद हमारे पास आ जाएगा y, ये किसके बराबर हो जाएगा, now it will become a of cos theta into sine of omega t minus a of sine theta into cos of omega t, है ना। इसको अगर बैक सब्स्टिट्यूट करेंगे तो फाइनली हमारे पास y की वैल्यू क्या आ जाएगी, it will be a times sine of omega t minus of theta, है ना। इसका मतलब ये हो गया कि इस पर्टिकुलर पॉइंट P पे जो आपका नेट y की वैल्यू आ रही है, y is nothing but the superposition of the two waves y1 and y2, दोनों की वैल्यू क्या आ गई, a sin omega t। देखने की बात यह है कि हमने y1 को क्या मान रखा था, अगर आप देखोगे y1 का इक्वेशन हमने मान रखा था it was a1 sin of omega t, correct. और y2 का इक्वेशन हमने क्या मान रखा था, it was your a2 sin of omega t minus of phi। ये हमने अज्यूम कर रखा था, जहां पे phi क्या था, it was equal to 2 pi upon lambda into delta x, है ना। ये चीज हमने बना रखा था। अब ये देखिए कि जो इनपुट, जो आपका इस सोर्स से जो फ्रीक्वेंसी है that is also omega, यहां से जो फ्रीक्वेंसी आ रहा है वो भी ओमेगा है, तो रिजल्टेंट वेव का फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होगा, it will remain as it is, right. तो इस केस में हम क्या करेंगे, यहां पे a की वैल्यू क्या हो जाएगा, अगर हम a की वैल्यू निकालेंगे तो a की वैल्यू क्या हो जाएगा, a की वैल्यू हम यहां से निकाल सकते हैं, है ना, from this equation. So where a कैसे निकालेंगे, a, ठीक है, वेयर a square, या फिर इसको ऐसे लिख लेते हैं, let us write it properly so that there will be no confusion, नहीं तो बाद में हो सकता है कि you may get confuse. हम a की वैल्यू निकालना चाहते हैं, ठीक है, हम थीटा की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। जैसे कि थोड़ी देर के लिए अगर हम ये मान के चलते हैं कि suppose this is equation 1 and से, और इसको ले लेते हैं suppose this is equation 1 and this is equation number 2। अगर हमें थीटा बोला जाए तो थीटा हम आराम से निकाल सकते हैं। 2 को अगर डिवाइड कर दें, ठीक है, तो थीटा को निकालने के लिए हम क्या कर सकते हैं, 2 को डिवाइड कर सकते हैं 1 के साथ, you will get theta. और a को निकालने के लिए हम क्या कर सकते हैं, आप देखो अगर इसको स्क्वायर कर दिया जाए, a square cos square theta plus a square sine square theta और जोड़ दिया जाए तो obviously you will get the value of a. That means to find a what you have to do is 2 का स्क्वायर कर देंगे प्लस 1 का स्क्वायर कर देंगे, then you will get the value of a, ठीक है। तो यानी कि इसको थोड़ा सा और यहाँ पे इलोबरेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि a square cos square theta, ठीक है, अब ये किसके बराबर हो जाएगा, इस दोनों को हम क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे। स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा देखिए, so it is equal to a1 square plus a2 square cos square theta plus 2 times a1 into a2 cos theta, ठीक है। ये हमने 2 का स्क्वायर कर लिया। अब इसको किससे जोड़ना है, 1 से, तो 1 का अगर स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा, it is equal to a square sine square theta, it is equal to A2 square sine square phi. Oh sorry, this is phi, I am sorry, so this is your phi cos square phi, है ना, sorry this is the phi. अब हमें क्या करना है, दोनों को सम कर देंगे, ठीक है। तो दोनों को सम करने के बाद अब हमारे पास क्या इक्वेशन आ जाएगा, ठीक है। अब हम दोनों को कर देते हैं सम। तो जब हम दोनों को सम करेंगे, यहां पे ऐड कर देते हैं, ठीक है, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, it will become a square is equal to a1 square plus a2 square plus 2 times a1 into a2 into cos phi, है ना, क्योंकि ये a square sine square phi plus a square cos square phi, ये क्या आ जाएगा a2 square, और बाकी ये एज it is. हमें पता है, यहां पे एक चीज हमें पता होता है कि इंटेंसिटी जो होता है वो किसके प्रोपोर्शन होता है, वो होता है एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के प्रोपोर्शन, ठीक है। तो हम अगर इंटेंसिटी ऑफ फील्ड, जैसे यहां से कोई फील्ड है, ये कोई वेव है, it may be any wave, यहां से जो फील्ड यहां पे बेसिकली यहां के पे जो नेट फील्ड की इंटेंसिटी होगी वो किसके बराबर होगा, जो यहां पे नेट एम्पलीट्यूड है उसके प्रोपोर्शन होगा, स्क्वायर के प्रोपोर्शन। तो हम इसको लिख सकते हैं I is equal to से I1 plus I2 plus 2 times root of I1 into I2 into cos phi, ठीक है। तो स्ट्रेंथ और the intensity of the field at this particular point due to these two waves can be easily calculated by this result, right? अच्छा, यहां तक तो हमने एक इक्वेशन लेके आ गए। अब हमें क्या चाहिए कि ये इंटेंसिटी मैक्सिमम कब होगा और इंटेंसिटी मिनिमम कब होगा। जब इंटेंसिटी मैक्सिमम हो जाएगा, इसका मतलब ये होगा कि दोनों जो है वो एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करके मैक्सिमम प्रोड्यूस कर रहे होंगे। मिनिमम का मतलब ये हो गया कि एक दूसरे का जो वेव होगा वो बेसिकली क्या होगा, एक दूसरे के साथ वो सब्ट्रैक्ट करेगा, so that the value will minimize, right. तो इस चीज को हम लोग यहां पे देख लेते हैं कि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस का कंडीशन क्या होगा फिर, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले देखते हैं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, ठीक है। तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस का मतलब हो गया कि एक वेव दूसरे वेव के ऊपर इस तरीके से सुपर इंपोज होगा so that the net resultant should be higher, value जुड़ जाना चाहिए। तो ये जुड़ने के लिए मैक्सिमम होना चाहिए, यानी कि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के केस में आई की जो वैल्यू होगी it should be maximum, ठीक है। तो आई मैक्सिमम कब होगा, ये सारे मैग्नीट्यूड है, जब cos phi भी क्या हो जाएगा, मैक्सिमम होगा। तो आई मैक्सिमम तब होगा जब हमारा cos phi क्या हो जाएगा, मैक्सिमम। और हमें पता है कि अगर हम cos phi का ग्राफ प्लॉट करते हैं, ठीक है, so let us say this is a cos phi, Fine. So we know that cos का जो कर्व होता है it is something like this. Fine. So this is your 2 pi, this will be your 3 pi by 2, this is your pi, this will be your pi by 2 and this will be your 0. Correct? ये चीज आ जाएगा। ठीक है, तो अब ये देखिए cos phi maximum किस किस पॉइंट पे होगा, हम कह सकते हैं एक पर्टिकुलर पीरियड के अंदर 0 और 2 पाई पे क्या होगा, cos phi maximum होगा। तो यही अगर वेव आपका, यही चीज अगर हम और बढ़ाते चले जाएं, पीरियड 2, जैसे 2 पाई है फिर 4 पाई 6 पाई, इस तरीके से लेके चले जाएं, तो हम यहां से क्या कह सकते हैं, हम यहां से ये कह सकते हैं कि फाई की वैल्यू क्या होनी चाहिए, 0 पे। अगर फाई 0 ले लेंगे तो कॉस फाई मैक्सिमम हो जाएगा। और कब होगा, जब 2 पाई होगा। और कब होगा, जब 4 पाई होगा। और कब होगा, जब ये 6 पाई एंड सो ऑन, है ना। यहाँ पे आपका आई क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा, यानी कि जो नेट रिजल्टेंट जो पॉइंट P पे हो रहा है उसकी वैल्यू मैक्सिमम होगी, यानी कि उस केस में दो वेव्स क्या होंगे, एक दूसरे के साथ एडिटिव नेचर शो किए होंगे। ठीक है, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, हम इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, phi is equal to 2n pi where n is equal to 0 1 2 and so on. ठीक है, अच्छा हमें यह भी पता है कि फाई हमने क्या ले रखा था, फाई जो था ये था 2 pi upon lambda into path difference delta x। तो अगर हम दोनों को इक्वेट कर देंगे तो कितना आ जाएगा ये 2 pi upon lambda into delta x, it is equal to 2n into pi। तो आप ये देखो यहां से 2 पाई और 2 और पाई कैंसिल हो जा रहा है, तो यहां से n की वैल्यू, सॉरी डेल्टा x की वैल्यू कितना आ जाएगा, delta x is equal to n times lambda where n is equal to 0 1 2 and so on. ठीक है, तो यानी कि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कब होगा, जब path difference is an integral multiple of lambda, है ना। सो ये इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि यही कॉन्सेप्ट हम लोग Bragg's law में यूज करने वाले हैं, है ना। पाथ डिफरेंस जो होगा वो किसके बराबर हो जाएगा, it should be n lambda where n is equal to 0 1 2 3 and so on. ठीक है, तो ये हो गया condition to get constructive interference of any wave. Fine, it is important for Bragg's law. Now दूसरा कंडीशन क्या हो सकता है, दूसरा हो सकता है कंस्ट्रक्टिव के जगह क्या हो जाए, डिस्ट्रक्टिव हो जाए। डिस्ट्रक्टिव का मतलब क्या हो गया कि एक वेव, जैसे सोर्स S1 से जो वेव आया, सोर्स S2 से जो वेव आया, वो इस तरीके से ओवरलैप हो रहा है कि दोनों वेव एक दूसरे को क्या कर रहे होंगे, कैंसिल कर रहे होंगे। ऐसे कंडीशन को हम लोग बोलते हैं डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। ठीक है, तो हम डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए क्या कंडीशन हो जाएगा, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए ऑब्वियसली I की वैल्यू क्या होनी चाहिए, जीरो नहीं, आई की वैल्यू होनी चाहिए मिनिमम, है ना। उस केस में आई क्या होना चाहिए, it should be minimum.
है ना। डिस्ट्रक्शन हो रहा है यानी क्या हुआ, जब दो वेव ओवरलैप करके वैल्यू कम हो रहा है तो वो वाले कम से कम कितना हो सकता है वो, क्योंकि cos phi का मिनिमम वैल्यू क्या हो सकता है -1, इसीलिए हमने i की वैल्यू यहां पे कितना ले रखा है मिनिमम। तो उस केस में cos phi क्या हो जाएगा, यानी कि i minimum कब होगा, जब cos phi आपका मिनिमम हो जाएगा। तो अगर आप इस ग्राफ में देखोगे मिनिमा कहां पे आपको मिला, देखिए minimum value of cos phi एक पाई पे मिलेगा, फिर दूसरा कहां मिलेगा, ऑब्वियसली इसमें हम 2 पाई ऐड कर देंगे क्योंकि period of cos is basically 2 pi, तो हर 2 पाई के बाद आपको क्या मिलेगा, मिनिमम मिलता जाएगा, ठीक है। तो इस केस में हम क्या कह सकते हैं कि जो फाई की वैल्यू होगी, फाई की जो वैल्यू आ जाएगी वो क्या हो जाएगा, सो phi will be pi और क्या हो जाएगा 3 पाई और क्या होगा 5 pi, 7 pi and so on, है ना। वहां पे आपको फाई जो इस वैल्यू पे आपको मिनिमम वैल्यू मिलता रहेगा। तो यानी कि हम इसको कैसे लिख सकते हैं, we can write it as 2n plus 1 into pi where n is equal to 0 1 2 3 and so on. जैसे आप 0 यहां सब्स्टिट्यूट करोगे पाई आ जाएगा, 1 सब्स्टिट्यूट करोगे 3 पाई, 2 सब्स्टिट्यूट करोगे तो कितना आ जाएगा 5 पाई। यानी कि n के इस वैल्यू पे आपको क्या हो जाएगा, इंटेंसिटी जो होगी उस पर्टिकुलर पॉइंट P पे कम होती जाएगी। So phi 2 pi upon lambda into delta x. Now we can equate both the equation. तो अगर दोनों को इक्वेट करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा 2 pi upon lambda into delta x which is equal to 2n plus 1 into pi, है ना, ये हो जाएगा। तो आप यहाँ देखो, यहाँ पे this pi and this pi ये कैंसिल हो जाएगा, तो इसकी वजह से क्या हो जाएगा, लैम्डा की वैल्यू क्या, सॉरी डेल्टा x की वैल्यू क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं 2n plus 1 times lambda by 2, है ना। तो यानी कि ये किसके लिए कंडीशन हो गया, अच्छा n की वैल्यू क्या हो जाएगा इस केस में, n जो होगा 0 1 2 3 एंड सो ऑन, ये क्या हो जाएगा डिस्ट्रक्टिव इंटरफेस का कंडीशन। यानी कि अगर पाथ डिफरेंस ऑड मल्टीपल है लैम्डा बाई 2 का, तो उस केस में जो P point पे जो आपका वेव सुपर इंपोज करेगा वो किस हिसाब से करेगा, वो ऐसे करेगा so that there will be destructive interference, right. तो ये चीज इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये चीज हम लोग बेसिकली Bragg's law में इस्तेमाल नहीं करते हैं, हम लोग कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस का यूज करते हैं, डिस्ट्रक्टिव नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं ये हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, जहां पे इसके आगे यहां तो बस हमने क्या डेवलप किया, बेसिक कॉन्सेप्ट कि बेसिकली कंस्ट्रक्टिव डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता क्या, पाथ डिफरेंस का क्या मतलब है, वो किस हिसाब से लैम्डा पे डिपेंड करता है, ठीक है। इसी कॉन्सेप्ट को यूज करके हम लोग फाइनली Bragg's law पे जाएंगे, जो कि कल हम आपको या फिर नेक्स्ट वीडियो पे हम इसको यूज करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया बेसिकली डेल्टा एक्स और ये हो गया डिस्ट्रक्टिव के लिए, और पहला हो गया आपका कंस्ट्रक्टिव के लिए, fine. So in the next video, I will be dealing the final Bragg's law and we will solve some question regarding Bragg's law.